हेलो एवरीवन, Adhyayan Kaksh में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे growth and development की, यानी वृद्धि एवं विकास की। अब अक्सर हम ये देखते हैं कि हम ग्रोथ और development, ये जो वर्ड्स हैं, इन दोनों को हम इंटरचेंजेबली यूज़ करते हैं। मतलब कि कई बार हम ग्रोथ की जगह पर development यूज़ करते हैं और कई बार हम development की जगह ग्रोथ का इस्तेमाल करते हैं। मतलब कि हम इन दोनों वर्ड्स को हम पर्यायवाची शब्दों के रूप में यूज़ करते हैं। लेकिन यदि हम इन डेप्थ देखें तो ये जो वर्ड है ये एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा अलग हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि ग्रोथ क्या होती है, development क्या होती है और ये एक दूसरे से कैसे भिन्न है और ये एक दूसरे से किस तरह से जुड़ी हुई हैं। तो चलिए बिना किसी देरी से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रोथ की, यानी वृद्धि की। यदि हम जनरल वे में कहें तो जो ग्रोथ है इसका अर्थ होता है इंक्रीज इन साइज, मतलब कि किसी भी चीज़ के साइज में जो इंक्रीज आता है उसे हम ग्रोथ कहते हैं। So we can say that growth is a physical process of development, यानी कि जो ग्रोथ है वो development का एक physical प्रोसेस है। मतलब कि जो वृद्धि है वो विकास की एक शारीरिक प्रक्रिया है। तो यहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है कि जो ग्रोथ है वो development का हिस्सा है, मतलब कि जो विकास है, development है, उसके अंदर आपकी ग्रोथ भी आती है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये फिज़िकली लार्जर होने का एक प्रोसेस है, प्रक्रिया है। मतलब कि इसमें हम बात करते हैं कि शारीरिक रूप से यानी physical रूप से हमें जो चेंजेस आ रहे हैं, जो physical चेंजेस आ रहे हैं, उसे हम ग्रोथ कहते हैं। जैसे कि जब हम छोटे थे तो हमारे हाथ हो गया, बाजू हो गया, उनका साइज़ भी छोटा होता था। लेकिन फिर टाइम के साथ जब हम बड़े हुए तो इनका जो साइज़ था ये भी क्या है, बढ़ता रहा। तो ये जो physical चेंजेस हैं, इन्हीं चेंजेस को हम क्या कहते हैं, ग्रोथ कहते हैं। तो जो हमारी बॉडी है, हमारी जो बॉडी के पार्ट्स हैं, इनमें क्या है, इनके साइज़ में जो इंक्रीज़ होता है उसे हम क्या कहते हैं, ग्रोथ कहते हैं। अब जैसे कि हमारा हाइट हो गया, वेट हो गया, ये क्या है, आपकी ग्रोथ है। अब जो हाइट है, वेट है, हम क्या है इन्हें मेज़र कर सकते हैं, मतलब कि हम इन्हें माप सकते हैं कि किसी की हाइट कितनी है, उसका वेट कितना है, मतलब कि हम क्या है इन चीज़ों को मेज़र कर सकते हैं। तो यहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है कि जो आपकी ग्रोथ है ये कैसी है, मेजरेबल है, मतलब कि ये क्या है, क्वांटिटेटिव इन नेचर है। ज़्यादातर जो ग्रोथ है ये जेनेटिक से प्रभावित होती है, मतलब कि हेरिडिटी यानी जो आनुवंशिकी है इसका इस पर काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। अब जितने भी हमने अभी तक बातें की वहाँ से ये क्लियर हो चुका है कि जो ग्रोथ है उसमें सिर्फ हम physical aspect को देखते हैं, मतलब कि स्ट्रक्चरल चेंजेस की बात करते हैं। और ये कैसी होती है, ये क्वांटिटेटिव इन नेचर होती है।
अब जो growth है ऐसा नहीं है कि ये आजीवन चलती रहती है। जो आपकी growth है ये एक सर्टन पीरियड ऑफ लाइफ पर आकर रुक जाती है। मतलब कि जब भी हम मैच्योरिटी को ग्रहण कर लेते हैं, उसको पा लेते हैं, तो उसके साथ जो आपकी growth है वो भी क्या है, रुक जाती है। अब थोड़ी देर पहले हमने बात की थी कि जब आप छोटे थे तो आपके हाथ और बाजू का साइज़ भी छोटा था, फिर टाइम के साथ साथ जब आप बड़े हुए तो उनका साइज़ भी क्या है, बढ़ता रहा। लेकिन ऐसा नहीं है कि अभी भी वो बढ़ ही रहा है, मतलब कि एक टाइम पर आके क्या है, वो रुक गया है। अब जैसे कि आपकी हाइट है, ठीक है, अब हमारी हाइट जो है वो 18-19 की उम्र तक क्या है, मैक्सिमम लिमिट को रीच कर लेती है। तो मतलब कि जो आपकी growth है वो क्या है, एक सर्टन पीरियड ऑफ लाइफ पर आकर रुक जाती है। आई होप कि आपको growth के बारे में समझ आ गया होगा। तो अब हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। जैसे कि जो आपकी growth है वो क्वांटिटेटिव होती है, मतलब कि हम इसे मेज़र कर सकते हैं और इसमें हम सिर्फ physical aspect को देखते हैं और ये क्या है, सर्टन पीरियड ऑफ लाइफ पर आके ये क्या है, रुक जाती है। ठीक है, जैसे कि आपके हाइट हो गए, वेट हो गए, ये क्या है, आपकी growth में आ जाते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे development की, यानी विकास की। अभी जब हम growth की बात कर रहे थे तो हमने कहा था कि जो growth है वो development का हिस्सा है। तो यहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है कि जब भी हम development की बात करेंगे तो growth वहाँ पर होगी ही, क्योंकि जो growth है उसके थ्रू भी हमारी development होती है। मतलब कि हम growth के थ्रू भी development को अचीव करते हैं। कहने का अर्थ ऐसा है कि जो development है वो growth के बगैर भी हो जाती है, लेकिन जो growth है वो एक पार्ट है आपका development का, तो growth की वजह से भी क्या है, development होती है। फॉर एग्जांपल जैसे कि हमारी शेप में चेंज आते हैं, स्ट्रक्चर में चेंज आते हैं, तो उस वजह से क्या होता है, हमारी जो वर्किंग है, फंक्शनिंग है, वो इम्प्रूव होती है। अब जैसे कि हमारे जो आर्म्स हैं, हमारे जो हाथ हैं, सिर्फ ऐसा नहीं है कि टाइम के साथ साथ वो सिर्फ ग्रो ही हुए हो, growth के साथ साथ उसमें क्या है, development भी हुई है। अब जब हम छोटे थे तो हो सकता है कि ऐसी बहुत सी चीज़ें हों जिनको हम नहीं कर पाते थे, लेकिन अब हम उन चीज़ों को ईज़िली कर पाते हैं। तो यहाँ से एक बात क्लियर है कि growth के साथ साथ क्या होता है, हमारी development भी होती है। अब यदि हम development की बात करें तो conception से डेथ तक, यानी गर्भाधान से मृत्यु तक ह्यूमन बीइंग में जो भी चेंजेस आते हैं, परिवर्तन आते हैं, उसे हम development कहते हैं। अब एक तरफ जहाँ पर हम growth में हम सिर्फ physical aspect की बात करते हैं, लेकिन जो आपका development है इसमें हम physical development, cognitive development, emotional, social development, इन सभी चीज़ों की बात करते हैं। अब हमने कहा कि जो Development है वो कॉन्सेप्शन से डेथ तक होती रहती है, मतलब कि ये थ्रू आउट चलने वाला एक प्रोसेस है। तो मतलब कि जो Development है वो क्या है, एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। लेकिन दूसरी तरफ हमने बात की थी कि जो Growth है वो मैच्योरिटी के साथ साथ क्या है, वो रुक जाती है। मतलब कि at a certain period of life जो आपकी Growth है वो क्या है, स्टॉप हो जाती है। लेकिन जो आपकी Development है ये नहीं रुकती, ये उसके बाद भी क्या है, चलती रहती है। मतलब कि गर्भाधान से आपकी मृत्यु तक जो Development है वो क्या है, होती रहती है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि Development is the pattern of progressive, orderly and predictable changes that begins at conception and continue throughout life. मतलब कि जो विकास है यानी जो Development है वो ऐसे चेंजेस जो कि progressive हैं, orderly हैं, मतलब कि एक सिस्टम में होते हैं और जिन्हें कि हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, ये उनका एक पैटर्न है जो कि कॉन्सेप्शन से शुरू होती है और थ्रू आउट लाइफ यानी कि हमारी डेथ तक होती रहती है। तो आई होप कि आपको यहाँ से Development का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो हमारे में टेम्परेरी चेंजेस आते हैं जो कि किसी इलनेस की वजह से हुए हों, मतलब कि जिनके ठीक होने के चांसेस होते हैं, तो उस चीज़ को हम Development में काउंट नहीं करते हैं। तो जो Development है इसमें हम क्वांटिटेटिव चेंजेस के साथ साथ क्वालिटेटिव चेंजेस की बात भी करते हैं। क्वालिटेटिव का मतलब है कि इन चीज़ों को हम मेज़र नहीं कर सकते, जैसे कि आपकी पर्सनैलिटी में जो चेंजेस आ रहे हैं, इमोशन में जो चेंजेस आए हैं, ये सभी आपके Development में आ जाते हैं। तो मतलब कि आपकी जो Development है ये क्वांटिटेटिव होने के साथ साथ क्वालिटेटिव भी है। इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर लीजिए कि आपकी जो Development है ये क्वांटिटेटिव होने के साथ साथ क्वालिटेटिव इन नेचर है। इसी के साथ हमने अभी बात की कि ये हमारी मृत्यु तक होती रहती है, मतलब कि ये वूम टू टूम चलती है, मतलब कि गर्भ से कब्र तक यह होती रहती है। इसी के साथ जो आपकी Development है it is the product of heredity and environment, मतलब कि आपकी जो Development है वो हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का प्रोडक्ट है, गुणनफल है। ये जो इक्वेशन है Development is the product of heredity and environment, ये जो इक्वेशन है इस इक्वेशन को वुडवर्थ के द्वारा दिया गया है। आप इस पॉइंट को भी नोट डाउन कर लीजिए कि ये जो इक्वेशन है किसके द्वारा दी गई है, वुडवर्थ के द्वारा दी गई है।
तो अब हम क्विकली इसके कुछ की पॉइंट्स को देख लेते हैं कि जो आपकी Development है वो कैसी है, कंटिन्यूस प्रोसेस है, मतलब कि क्या है, गर्भाधान से मृत्यु तक होती रहती है। क्वांटिटेटिव होने के साथ साथ ये कैसी है, क्वालिटेटिव होती है। और ये क्या है, आपकी वूम टू टूम चलती है और it is the product of heredity and environment. तो अभी तक हमने जो पढ़ा, यदि हम उसे समअप करें तो हम कहेंगे कि जो growth है वो Development का एक पार्ट है और जो growth है इसमें हम सिर्फ बात करते हैं physical aspect की। दूसरी तरफ जो आपका Development है इसमें हम फिजिकल, कोग्निशन, इमोशन, सोशल बहुत सारे एस्पेक्ट्स की बात करते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे maturation की, यानी परिपक्वता की। तो जो maturation है इसमें वो सारे चेंजेस आ जाते हैं जो कि एक सीक्वेंस में हो रहे हैं और ये जो चेंजेस हैं ये हमारे जेनेटिक ब्लूप्रिंट्स की वजह से हो रहे हैं, जिस वजह से जो हमारी growth है और जो Development है उसमें बहुत सारी कॉमनैलिटीज़ आपको देखने को मिलती हैं। अब फॉर एग्जांपल कुछ बच्चे जो हैं सात मंथ की एज में वो बिना सपोर्ट के बैठ जाते हैं, ठीक है, और सकता है कुछ बच्चे आठ या फिर नौ महीने की एज में इस चीज़ को करें, ठीक है। तो एक नेचुरल प्रोसेस है, यहाँ पर उसको कोई ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, उसको किसी स्पेशल चीज़ को सिखाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब कि ये नेचुरली हो रही है, ठीक है। मतलब कि ये हमारे अंदर कुछ क्या है, इनहेरिटेड ट्रेट्स होते हैं जो कि क्या है, जीन्स के थ्रू आए होते हैं, जो कि मैच्योरिटी के साथ साथ हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, जो maturation है वो एक नेचुरल प्रोसेस है और ये जेनेटिक्स पर डिपेंड करता है। मतलब कि जो जीन्स होते हैं, ठीक है, जो इनहेरिटेड ट्रेट्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमारी जो physical कैपेसिटीज़ होती हैं उनको अनफोल्ड करते हैं। और यहाँ पर क्या है, जो maturation है वो किसी भी स्पेशल ट्रेनिंग और एनवायरनमेंट पर डिपेंड नहीं करती है। ये क्या है, एक नेचुरल प्रोसेस है, एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। अब आपने देखा होगा कि कई बार बहुत से बच्चे क्या है, कम उम्र में वो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर होते हैं, मतलब कि उनमें काफ़ी ज़्यादा मैच्योरिटी होती है, उनका बात करने का तरीका, उनका बिहेवियर, इन चीज़ों से ये चीज़ें आपको पता लग जाती हैं। तो ये कैसी चीज़ें हैं, ये हमें क्या है, इनहेरिटेड होती हैं, मतलब कि पहले से हमें होती हैं, बस मैच्योरिटी के साथ साथ ये आपको देखने को मिलती हैं। तो जो maturation है वो पार्ट है growth और Development का। और सबसे पहले जो maturation टर्म है ये यूज़ की गई थी एर्नोल्ड गेसल के द्वारा, ठीक है। इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर लीजिए कि सबसे पहले चाइल्ड Development में इसका यूज़ किया गया था एर्नोल्ड गेसल के द्वारा। अब यहाँ पर एक डेफिनेशन भी दी है गैरी और किंग्सले की कि जो maturation है it is the process whereby behaviour is modified as a result of growth and physical structure. मतलब कि जो maturation है एक ऐसी प्रक्रिया है जहाँ पर जो growth और जो physical स्ट्रक्चर है उसकी वजह से जो बिहेवियर मॉडिफाई हुआ होता है उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, maturation कहते हैं।
अब यदि हम maturation के कुछ की पॉइंट्स को शॉर्ट्स में देखें तो आपको याद रखना है कि एक नेचुरल प्रोसेस है और ये क्या है, जेनेटिक्स पर डिपेंड करता है। मतलब कि जो इनहेरिटेड ट्रेट्स होते हैं उनको क्या है, ये अनफोल्ड करता है, ठीक है। और ये जो टर्म है maturation, ये सबसे पहले किसके द्वारा यूज़ की गई थी, एर्नोल्ड गेसल के द्वारा ये यूज़ की गई थी। तो चलिए अब हम growth and development से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ को देख लेते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, according to dash development of the child is the product of heredity and environment. तो हमने अभी देखा था कि जो development है वो प्रोडक्ट होता है आपका हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का। और ये जो स्टेटमेंट थी ये किसके द्वारा दी गई थी, ये दी गई थी वुडवर्थ के द्वारा। तो इसका सही आंसर है option A Woodworth. Next question है, development is the pattern of changes that begins at dash and continues throughout the life. तो हमने अभी बात की थी कि जो development है वो कैसी है, निरंतर चलती रहती है और ये कॉन्सेप्शन से शुरू होती है और हमारी डेथ तक क्या है, ये होती रहती है। तो इसका सही आंसर है option A conception. Next question है, human development is the product of the joint contribution of both. तो जो ह्यूमन development है हमें पता है कि ये क्या है, प्रोडक्ट है हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का। तो इसका सही आंसर है option B heredity and environment. Next question है growth is. तो आपको बताना है कि वृद्धि क्या है। तो हमें पता है कि जो growth है उसको हम मेज़र कर सकते हैं, तो ये क्या है, इसमें आपके क्वांटिटेटिव चेंजेस आ जाते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी क्वांटिटेटिव चेंजेस। इसी के साथ आज की वीडियो में से आपके लिए क्वेश्चन रहेगा, growth is a term use to describe, कि जो growth टर्म है यानी जो वृद्धि है वो इनमें से किस चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ की जाती है। तो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सही ऑप्शन आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। एंड आई होप कि आपको growth and development का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। यदि आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.